हलो एब्रिवन तो इस वीडियो में हम जानेंगे बिहार के अररिया जिला के बारे में तो अररिया जिला भारत के बिहार राजी में है पुर्वतर बिहार में आने वाला यह जिला पूर्णिया प्रमंडल के अंतरगत आता है अब अररिया जिला का नामकरन और गठन तो ब्रि इरिया कहना शुरू कर दिया जो कालांतर में अररीया हो गया यानि कि रिसेटेंचल इरिया को सौट फॉर्म में आर इर्या कहा जाने लगा और वहीं बदल कर बाद में अरर्या हो गया इस का गठन 1964 में मर्तमान अररिया जिले के भुखभाग को भुत्वपूर्ट पूर्णिया जिले का अनुमंडल बताया गया था जनवरी 1990 में इसे पूर्णिया जिला से अलकर के एक स्वतन तरजिडा बनाया गया अरर्या जिले का इतिहास तो अरर्या के पास एक बहुत ही प्रतिश्ठित अतीत है हाला कि अनिस्चित्ताओं के बीच में कटा हुआ है माह भारत के कुछ वन्स जो पूर्वी भारत में भीम की बिजय का वणन करते हैं जिले की पुरा तनता के बारे में भूमूल ले जानकारी प्रस्तोत करते हैं। प्राचीन इतिहास में भारतिय इतिहास के तीन महतपुर्ण वन्सों के सासनकाल में अररिया को तीन अलग-लग संस्कृतियों के संगम का स्थान कहा जा सकता है। च्छेतर मुगल सासकों के अधीन था जबकि मौरे काल में समराच असोग के सासन में अररिया और आसपास का इलाका था उसके बाद तो गुप्त बंस का सासन रहा था 1738 CCU में पूर्णिया के मिलेटरिक गवर्नर सैफ खान ने राजा नंद लाल को यहां का प्रसासक निउक्त किया था अररिया जिला का इतिहास महाबारत काल से भी जुड़ा है यही नहीं इस पिछले जिले की इतिहास में द्वापर युके भी कई तार जुड़े हैं जब मकर संकरांती के दिन 14 जनवरी 1990 को ततकालीन मुख्य मंतरी जगनाथ मिस्र सहर के एंससी ग्राउंड में अररिया को जिला का दरजा देने की घोशना की थी तो जिले वासियों को मकर संकरांती का नयाब तोखा ही नहीं मिला बलकि 31 सालों से इसके लिए संघर्स करने वा उन्होंने उत्तर पस्ची भारत के रोमांच में भाग लिया था तिहतरवी मूल इंफैंट्री के विद्रोहों से लड़ते हुए वह भागलपूर के आयुक्त यूल की टीम में भी सामील थे एजे फोंप्स ने सुल्तानपूर स्टेट की स्थापना की और इस जिले की के नजदीक हुई थी 1857 के प्रकरण और कानून विवस्था के बारे में अन्य घटना करमों को ध्यान रखते हुए 1864 में अररिया को बहतर प्रसासन प्रदान करने के लिए अररिया मटियारी दिमिया हवेली ये कुछ हिस्सों और बहादूर गंज को बिलाय करके उप विभ 130 वर्ग किलो मीटर है अब इसकी बाउंडरी देखे तो इसके उत्तर में है नेपाल इसके दक्षिड में है पूर्णिया जिला इसके पुरू में है किसन गंजिला और इसके पस्ची में है सुपॉल और मधेपूरा जिला इस जिले की प्रमुख नदिया है कोसी सुवारा का जाली परमार और कोली इस जिले की प्रमुख भासा जो यहां बोली जाती है वो है हिंदी भोजपूरी मैथली और उर्दू और सत वर्षा इस जिले में लगभग हो जाती है 1195 मिलिमीटर और मीस मीजिले में अधिक्तर जो मेटी पाई जाती है वो बलसुंदरी मेटी पाई जाती है अब इसे जिले की अर्थववस्था क्रिशी और उसके उत्पादों पर जूई हुई है तो अरणिया जिले की अर्थववस्था मुख्य रूप से क्रिशी परने भर है जिले में उगाई जाने वाले प्रमुख फसल है धान, मकई और जूट अब प्रसासनिक सेटप देखे अर्णिया जिले का तो यह पूर्णिया प्रमंडल के अंतरगत आता है प्रसासनिक सुविधा के लिए अर्णिया जिले को दो अनुमंडलों और नौ प्रखंडों में बाटा गया है अनुमंडल कौन कौन से है तो अर्णिया जिले को दो अनुमंडलों में बाटा ग ये नौ प्रखंड है जो कि अर्या जिला को नौ प्रखंड में बाटा गया है फॉर्विस गंज अनुमंडल के अंतरगत तीन प्रखंड आते हैं फॉर्विस गंज नर्पत गंज और भरगामा जिला परिशत की संख्या इस जिले में है एक नगर परिशत की संख्या दो, कूल नगर पंचायत की जो संख्या है वो है एक और कूल पंचायतों की जो संख्या है अररिया जिला में वो है 218 कूल राजस्व गामों की संख्या अररिया जिले में 751 वन लोक सभा निर्वाचन छेतर इसे जिले में एक है जो कि है अर्रिया पिधान सभा निर्वाचन छेतर में और और अर्रिया जिले की देमोगरफी여 नही Fen गरिक 2011 की जन्गार के आंसार एक जीले की जनसांखिक की को देखते हैं तो इस जीले की को यहां टीब कंटीट पॉंट व्वान मन लेक है तो थीअ की जनसेशंकर ठीटीलिक्ट और स है depends कि crabs भाइन व्य देखेश परिया तो यहांनि प्रती वडेक किलो मेटर में कितने व्यक्ति निवास करते हैं तो अर्या जिला में 993 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमेटर में रहते हैं बिहार की जन संख्या में इस जिले का कितना अनुपात है तो 2.7% है लिंगा अनुपात इस जिले की देखे यानि कि प्रति एक हजार पुरसो पर महिलाओं की संख्या क इस जिल्या की सहरी जन संख्या है 6% और ग्रामरी जन संख्या जो है वो है 94% यानि कि आप देख सकते हैं कि यह जिला जो है वो पूरी तरह से ग्रामरी जन संख्या वाला जिला है जहां कि 94 प्रतिसत लोग जो है वो ग्रामरी छेत्रों में निवास करते हैं अब अधिकारिक जनगर्णा 2011 के अनुसार इस जिले की धर्म की जनगर्णा देखे तो यह जिला जो है वो एक हिंदू बहुत संख्यक जिला है जिले में हिंदू की संख्या 56.68 परसेंट है जबकि मुसलिमों की अबादी 42.95 परसेंट है और यह धर्मों की बात करें तो जिले में इसाई धर्म जो है वो 0.15 परसेंट 6 धर्म 0.01 परसेंट और बहुत धर्म है 0.01 परसेंट जैन धर्म जो है वो 0.07 परसेंट है अब अररिया जीले के कुछ पर्याटन अस्थल है तो पहले जो पर्याटन अस्थल वो है खंडेश्वरी काली मंदिर तो मा काली का प्रसिद प्राचीन मंदिर अररिया जीले में रसित है इस मंदिर के इस्थापना 1884 में की गई थी इसका 9 निर्मण 1887 में किया गया है इस मंदिर की उंचाई 155 फीट है इसकी गिनती देश भारत के सबसे उंचे मंदिरों में किया जाता है हजारों की संख्या में दूर दूर से स्रधालों यहां पूजा अर्चना करने आते हैं रानी गंज व्रिक्ष वाटिका तो प्राक्तिक कर्तिक संदर सेभर पूरी हदर सनिये और मनोरम अस्थल अरर्या जीला मुख्याले से 30 किलो मीटर दूरी पर पस्चिम दिसा में रानी गंज में इस्थित है 289 एकड में फैले इस छेत्र को वन छेत्र के रूप में विक्सित किया गया है जै विविद्टा उध्यान कुसियार गाओं तो अरर्या जीले के कुसियार गाओं में यह विहार का पहला बायो डाइवर्सटी पार्क है जीला मुख्याले से लगभग 10 किलोमेटर की दूरी पर नेस्तनल हाइवे 57 के पास यह जो जै विविद्टा उध्यान है वो इस्थित है प्रकर्तिक स्थूप जिसे की रेपली का स्थूप कहा जाता है तो यह अरर्या जीला मुख्याले से लगभग 15 किलोमेटर की दूरी पर फॉर्विस गंज की और जाने वाले मानिकपूर के पास इस्थित है सीव मंदिर ठाकूर बाड़ी तो अरर्या के प्राचीन ठाकूर बाड़ी में सहर के मध्य में भगवान सीव का यह मंदिर अस्थित है सुल्तान फोखर यह क्या है हिंदू और मुस्लिम समधायों के लिए फॉर्विस गंज में सुन्दाल फोखर एक मुहत्पूर अस्थित है बाबा सुन्दानाथ सीव धाम तो भगवान सीव का यह प्रसिद मंदिर कुरसा कांटा प्रखंड के सुन्दरी में अस्थित है अब अररिया सहर के सटे पनार नदी में गैंगटिक डॉल्फिन आपको सहज तरीके समझर आ जाएंगे यहां के अस्थानिये लोग डॉल्फिन को सोंस के नाम से भी जानते हैं लेकिन संरक्षन नहीं होने की वज़ज़ से कई बार इन डॉल्फिनों की मौत भी हो जाती है अब अररिया जीला आप कैसे पहुँचेंगे तो हवाई मार्ग देखे तो अररिया का कोई अपना हवाई अड़ा नहीं है निकटम हवाई अड़ा है बाग डोगरा हवाई अड़ा जो की अररिया से 111 किलोमेटर की दूरी पर पस्चीम बंगाल में अस्थित है दूसरा न नजदी की रेलवेल स्टेशन अररिया कोट और अररिया है सड़क मर्ग देखे तो अररिया नेस्नल हाई वे 57 से जुड़ा है अररिया बस अड़े से बिहार राज्य के विभिन जिलो और प्रखंड प्रमुख प्रखंडों के लिए नेमित बस सुविधा उपलब्ध है प् वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद